Last time हमने string file name देखा था, ठीक है, आज हम देखने वाले file bytes, इससे क्या होगा, सिर्फ file binary में convert हो चाहेगे, लिखें, second number, file bytes, this property is used, this property is used to convert, this property is used to convert the file into binary format, this property is used to convert the file into binary format, this property is used to convert the file into binary format, this property is used to convert the file into binary format, it will return the data, it will return the data in byte array format, it will return the data in byte array format it will return the data in byte array format ठीक है? byte array format, ओके लेकिन यह कई इस्तेमाल नहीं होती है तो बस पता रहेना चाहिए इसले बता है मैंने आच्छा हमारा example हम आपको run करके बताते हैं चलिए run करने के लिए I click and view in browser run करते है आप लोग को यह मालूम है कि यहाँ से अगर कोई file select होती है बराबर यहाँ से अगर कोई file select होती है for example चलिए बने यह core python वाला photo ही है इसलिए double click क्या आया core python 4.jpg ठीक है और submit बेटन पे क्लिक क्या है तो उसका सिर्फ नाम आता है for python forward jpg फाइल का नाम आया से यह अपने इस से पहले किया हुआ है अब एक काम करता है आप देखो है मैंने run किया और मैंने सिर्फ submit बेटन पे क्लिक किया तो मतलब मैंने file select नहीं की और submit बेटन पे क्लिक किया तो actually क्या हो रहा है क्या होना चाहिए था अगर मैंने submit बेटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो sister ने बोलना चाहिए न मुझे please choose a file मैं अभी क्या हो रहा है file choose नई होने के बावजुद भी बेटन क्लिक हो रहा है और कोई operation भी perform नहीं हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए था मैं चाहता हूँ कि अगर मैंने कोई file upload की है तो उसका नाम आ अगर मैंने कुछ भी select नहीं किया और upload किया तो system ने choose करना चाहिए मेरा बड़ चेक करना चाहिए कि कोई file select की है या नहीं ठीक है क्योंकि उसके उपर नहीं तो आगे operation डिप्रेंट करेगा इमेजिन कीजिए आप लोगोंने submit बटन के क्लिक पर database में save करने का code लिखा हुआ है और यहां से कोई file select ही नहीं हुई तो database में cash load होगा हवा बरबर बरबर हो जाएगी non value चली जाएगी database में error ना सकते काफी सारे application crash हो सकता है देखने के लिए बहुत चूटी सी बात है और लेकिन उसके consequences बहुत बहुत करो सकते है इसलिए मैं चाहता हूँ कि कोई भी file submit मना कोई भी code executor से पहले पहले मैं यह चेक करूँ कि इसने file select की है क्या नहीं क्लियर और यह करने के लिए हमारे पास एक property होती है इस property का नाम है has file has file नाम है उसका और उसका return टाइब बुलियन बुलियन मतलब true और false ठीक है तो has file उसके नाम में है has file मतलब file है या नहीं इसकी दो values है true and false अगर has file की value true है इसका मतलब तुम लोगों ने file choose की है अगर has file की value false है इसका मतलब तुम लोगों ने file choose नहीं की है correct यही मुझे करना है मुझे स्रीव इतना करना है कि सामने वाले बंदे ने अगर file choose की तो उसका नाम आना चाहिए वो तो पहिदे कोड लिखा हुआ है लेकिन अगर उसने file choose नहीं की और फिर भी submit बटन पे क्लिक क्या तो message आना चाहिए please choose a file clear ठीक है लिखते इसको third number लिखोगे Boolean type है और file नाम है प्रपरटी का हाग file. This property is used, this property is used to check whether the file is selected or not. This property is used to check whether the file is selected or not. This property is used to check whether the file is selected or not ok. It will next line में लेको. It will return true. It will return true. It will return true. ये तुमको true return करेगी property. अगर आपको file is selected है तो, if will return true if file is selected, otherwise return false. Otherwise return false. Done. Simple है अगर has file की value true आई इसका मतलब file selected है अगर has file की value false आई इसका मतलब file selected नहीं है ठीक है? अब भी हमको इसका इस्तामाल करके देखना है? ठीक है चुड़ो करते हैं. ध्यान माभी पूशिश करेगा? अब देखो ये प्रोग्रम आपको ही करना है? ठीक है? आपको ही पूशने वाला हूँ. देखो क्या होना चीए? आपको ये मालूम है कि सामने वाला बंदा एक्जामपल यहाँ से इसने यह वाली पिक्चर 4 नाम की फाइल चूज की है. और सब्विट बटन पर क्लिक किया तो पिक्चर 4 लिख क्या आया? नाम लिख क्या? ये बाद इसका कोड तुम अल्री लिख चुके हो. लेकिन कोई आया और उसने डारेक्टली सब्विट बट कि इसने फाइल से लिख की है के नहीं? करेक्ट है. कूड कि दर लिखना पड़ेगा? सब्मिट बटन के कि लिख के? जास डबल लिख किया. ठीक है. ओर्लाइन स्टुडेंट्स समझ में आ रहा है? क्या कर रहा है अपन? ओके डन. चलिए. क्या करना पड़ेगा? ये लाइन एक्जिक्ट करने से पहले. पहले. चेक करना पड़ेगा ना? ये लाइन एक्जिक्ट करना है ठीक है. ये तो वह ऐसे भी एक्जिक्ट होई रही है. अरे लेकिन इससे पहले हम ये चेक करना चाहते है कि फाइल सिलेट की है कि नहीं की है? ठीक? चलो. कैसे बताई? बरबर. तुम्हारे दिमाग में क्या आरा है सोचो exactly मैं तुमसे इतना expect कर रहा हूँ कि तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए कि sir अपने को condition लगाना पड़ता इतना भी तुम्हारे दिमाग में आया मतलब हो गया program यह expected था मुझे condition लगाना पड़ता है यह पतलब यह क्या है यह है logic, idea क्योंकि अगर यह program Java में होता है statement अलग-अलग program में अलग-अलग language में अलग-अलग language में अलग लोगते है लेकिन सभी language में एक ही जीज़ common होती है वो होती है logic, idea तरीका, ठीक है इतना clear होगा कि condition लगाते है condition कैसे लगाते है if else ठीक है सी language में हमने if else पड़ा था वो if else को जड़ा आखों के सामने लोग बढ़ा उसका syntax है अब करो कैसा है if in bracket conditions opening bracket नीचे उसके statement closing bracket और उसके नीचे else लिखते उसका opening bracket and closing bracket correct ठीक है अब देखो ऐसा समझो कि ऐसा मैं समझता हो कि मुझे if else आता ही नहीं ठीक है तो लेकिन मुझे syntax आता है मैंने देखाता है उतना ही लिख लेता हमाँ पड़ा if condition opening bracket closing bracket else opening bracket closing bracket इतना ही जितना आता है उतना ही लिखो main चीज क्या है condition correct main चीज है कि condition क्या जोगा क्या करना आप तुम लोगों को तुमको सिर्फ check करना है कि file upload control से file choose की गई है या नहीं आच्छा ये करने के लिए कोई सी property काम में आ सकती उसके बारे में सुच्छा कोई सी property नाम क्या है उसका उस property का नाम है service has file ठीक है has file की value true है या फिर false अगर has file की value true है इसका मुलब file select होए अगर has file की value false इसका मुलब file select नहीं है बस यहीं तो logic है ठीक है चले कैसे इस्तेमाल कर सकते पर इतना सोचे हो बाराबार अभी तुमार दिमाग में आना चाहिए property को इस्तेमाल करना है मतलब syntax control name dot property control का नाम क्या है बाराबर fu photo नाम है control का बाराबर dot property का नाम क्या है has file correct है बाराबर अब आपको यह मालूम है इसकी value एक तो true होगी तो false होगी तो check करना पड़ेगा ना और check करना मतलब double equals to बाराबर एक तो true होगी ने तो false होगी मैंने लिखा true है क्या एक तो how होगा ने तो नहीं होगा अगर true है इसका मतलब चाहता है क्यों उसने file select की है और file अगर select की है तो क्या होना चाहिए फाइल का नाम read होना चाहिए अब file का नाम read कर रहे है और पोड़ों ऐसे लिखे होगे तो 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 क्या करोगी इसको यहाँ से cut करोगी और एक में डाल दोगी correct है लेकिन मुझे बताओ अगर यह true नहीं है file select ही नहीं है तो फिर error message मतलब else में जाना चाहिए बराबर शाबाज else में जाना चाहिए क्या बराबर message आना चाहिए न उसके लेबल को ही lblmsg.text क्या message दोगे क्या प्लीज चूज अफ़ाइब done okay बराबर अगर आप चाहिए न की चलो भाई error है तो red color में आ जाए आपके बाई हाथ का खेले हो तो lblmsg.voor color बराबर बराबर system.drawing.t color. जो भी आपको देना चाहूँ आप red है साबाज done save किया करके लखते है अभी just refresh किया ठीक है अब मैं direct submit button पे click करते हो उसने बोला please choose a file correct type और अगर आपने फिर यहाँ से ठीक है मैं file choose करने को बूला तो file choose ही करने को यह किया file choose picture.4.gb अब आप बूले की sir black चाही था तो बस यही line अपको उपर डाल देनी बड़ेंगी टीक है okay clear हुआ सबको for example लिको has fine के बारे में अचा लिको writer program to check writer program to check हाँ लिकलो इसको for example draw किया क्या बोला में write a program to check whether the file is selected or not शिर्व इतना ही यह program है छोट्टा सा program है खोट के मन से program लिखने की कोशिश करो परेला draw कर लो और draw करने के बाद screenkeeper code दिया हुआ ही चै यह कोशिश करो write a program to check whether the file is selected or not बस इतना ही program है प्रोग्राम तुम्हेरे सामनी ही है कोशिश करो मन से लिखने का नहीं आया है तो screen पर देख लेना हो गया सबका ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अब जो main काम है file upload का वो तो है save करना forever हाँ आप तक के जो property देखिती है तो basic property है main property है ये क्या है save है बराबर इसकी वदद से हम जो चाहे उस path पे अपनी file save कर सकते है बड़े ही आसान में थड़े है property है क्या है save है simple है जो भी तुम path दोगे उस path पे file save हो जाएग कोई problem नहीं है ठीक है लिखे फोर्थ नमबर save as लेकिन लिखते है बगतारा ध्यान से लिखना as capital है a capital है उसका और a की word है save as in bracket string type का path pass करना पड़ता है जिसमें भी आपको आपकी file save करनी है लिखे इसके बारे में this property is used this property is used to save the file this property is used to save the file on specific path this property is used to save the file on specific path this property is used to save the file on specific path लिखा समझा क्या लिखा यह क्या करते है जो भी path तुम दोगे उस path पे से हो जगी यही तो अपना aim है तुम local system का path दोगे तो local system में से हो जगा तुम server का path दोगे तो server में से हो जगा हम यह दोनुई चीजे में देखना हैं को पहले हम बात करते हैं local system local system मतलब जहाँ पे तुमारी hardics है hard drives है वहाँ पे उधारन के तौर पे देखो देखे एक मिनिट होल्ड कीजे होल्ड कीजे सभी लोग हासु दोग अज़े बात करते हैं अज़े अज़े अखाउंट के लेग मज़े कशोर के लेग फोल पे गूगल पे कैमरी अज़े अज़े बाता पांट करके लेग पितीम ची हमोगां लिमित कशी वाणा लाक काई मोगेंगे हमोगे नहीं? नहीं नहीं काईवते में थेका अपलोग क्युआद पोले हैंगे दूना देऱ्गे वोड मोट अकेप्टाव्ते हैं अब बुर्स हो बांद आए? आऄ? अब बुर्स नीए असनी मैं भाईजिया? मैं हो पार्ड़ भूर्म भिश्पल से हैं? हाँ तुम नाते हो जनल, इसले पाटवात जे मोडी रटक मोची या तरी लोड़े लेन पड़े लेन को को ठीक है ओके अब क्या चाहते हैं अपन हमने ये प्रॉपरेटे लिखी है कोई सेवाज वाजी अब हमें ये करना है कि जब भी कोई फाइल यहां से चूज हो तब मैं बटन के क्लिक पे मैं इस बटन का नाम भी अप्लोड देना चाहता हूँ और इस बटन के क्लिक पे ये फाइल फिजिकली कई तो भी स्टूड हो जाएं अब कई तो भी मतलब हार्डिक्स में स्टूड करना पड़ेगा अब हार्डिक्स में बूले तो यहां के चाहता हूँ कि मेरे पास जो एल ड्राइव है ऊस ड्राइव के इनदर देखो यह है मेरा L drive सपोज है इस drive के अंदर एक folder हो और उस folder के अंदर जो भी आपने upload की वही file है वह आजा clear हो रहा है ठीक है तो एक folder तो बनाना पड़ेगा मैं जगा बना लेता हूँ एक folder बना लेता हूँ मैं यहाँ पे मैं नाम देता हूँ सपोज का नाम है documents देख रहा है आपको ओके और इसके अंदर कुछ भी नहीं है खाली है expected क्या है यहाँ से जो भी file चूज ती चाहेगी और button पे click करते से ही वो file इधर आने को उना clear ठीक है online students क्या करने समझ में आया ओके चोले हो करते हैं करते हैं submit button जो है उसको मैं upload नाम दे देता हूँ ठीक है अब वो मैं नाम ने चेंज करता हूँ बटन का ठीक है upload done क्या होना चाहिए code लिखना पड़ेगा होना क्या चाहिए देखो कोई बंदा ऐसा भी हो सकता है कि direct upload बटन में click करते तो उसको रोकने के लिए अपन ने उसको चेक किया हुआ है मतलब has file लगाया हुआ है और has file लगाने मतलब file चुछ करने के बाद upload बटन के click पे हमको क्या कर रहा है file save कर देगी बराबर code का लिखना पड़ेगा बटन के click पे यही code है वो यही है मिलता चुलता है यही code है बस इसकी जरुरत नहीं है क्योंकि has file मतलब क्या कि file selected है बराबर और इसको मैं निकालने तो अगर file selected है तो क्या करना है save करना है उसको क्या करना है सिर्फ save करना है ठीक है अब ध्याद दो अगर मुझे कोई file यहां तक पहुचा नहीं है उधारन के तोर पर मैं आपको यह बढ़ता है कि देखो अगर मैं तरी से भी कोई image copy कर लेता है जैसे के अभी यह है banner वाला focus copy किया documents वाले folder में आया क्या नाम है file का banner अब मुझे बताओ इसका अगर मैं पात देखूं इसका अगर मैं पात देखूं तो कैसे देखना पड़े का मुझे पात क्या बात होगा इसका अगर आपको पात देखना है तो यहाँ पर क्लिक कर दिजे आपको यह चीज मिल जाएगी इसको मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ मुझे सिर्फ पात पता करना है ठीक है चले क्लिक किया copy किया और मेरा जो पात हो गया system का मतलब इस folder का है वो फिलाल की कंडिशन में यह है क्या है l.slash documents लेकिन इस image का अगर पात चाहिए इस image तक के पात मतलब यह जो पात है यह कहा तक का पात है सिर्फ folder तक का पात है लेकिन complete पात में यह complete पात कब देगा complete पात यह रहेगा slash उस file का नाम banner.gp यह है complete पात और आपको किसी भी file को save अगर करना है तो आपको complete path देना पड़ेगा clear clear ठीक है अब करते हैं फिरा पर यहां पर वापस आपको simply यह समझ में आ गया है जो ही has file है मतलब file अगर मौजूद है तो वो save हो जाए और save करने के लिए हमार पास क्या है अभी save as नाम की में थड़े property जो गया आप समझें इसको बस call ही तो करना है और call करके क्या देना है string type का complete path देना है इतना देना है करें फिर क्या लिखोगी आपके control name dot property नहीं तुम यह चीज़ देन में रखा को नहीं मैं जब भी property को इस्तेमाल करने की बात खहता हूँ coding में लिखता हूँ मेरा style एक ही रहता है मैं यहीं बोलता हूँ control name dot property नहीं क्योंकि property का इस्तेमाल करने के लिए यही देना है इसलिए आपके दिमाग में भी आ जाना चलिए control name dot property नहीं प्रोपरिटी का नाम क्या है इस्तेमाल लिखा ठीक है अब क्या देना पड़ेगा ब्राकेट और ब्राकेट के अंदर क्या बोला हूँ है क्या देना है पाथ देना है बराब अच्छले पाथ देना है ज़स्ट ड बोला कि भई हमारा l drive है l drive के अंदर हमने documents नाम का folder बना के रखा है और उस folder के अंदर हमको इस नाम की file इस नाम की नहीं जो भी file आएगी जो भी selected file होगी वो save कर देना जरूरी धोरी होगा कि यही नाम होगा यह तो मने उधारन दिया है स्रिप है लिक क्या लिखते l colon आगे slash documents कुछ याद आ रहा कि आपको कुछ याद आ रहा कि यहाद आ रहा कि है यहापे slash के बारे में एक बार मैंने पूती पुरान बताया था आप लोगों को कि backpair slash का मतलब कुछ और होता है है ना क्या मतलब है इसका और वो error भी दे रहा हूँ दिख रहा है तुमको error दे रहा हूँ क्या है वो बाराबर क्यों error दे रहा है बताया बताया था मैंने जवाब हूँ चलो याद को बाराबर forward says देना पड़ता लेकिन error क्यों आया यह पूछ रहा हूँ मैं exactly technically answer क्या है मतलब हो मैं word पूछ रहा हूँ तुमको इस चीज को कुछ भी बोलते है न escape sequence है exactly यह क्या है आपका जवाब होना चाहिए कि sir वो escape sequence consider कर रहा है ठीक है तो escape sequence consider नहीं करना चाहिए इसलिए एक तो तुम दो बार backward देदो या फिर एक बार forward देदो तुमको चैसा ठीक लगे वैसा करो एक कम करते हूँ मैं दो बार backward देता हूँ ठीक ड़न आगे बड़ते हैं चला हमको path किस तरह से expected है इस तरह और यह जो banner.jpg यह क्या है यह selected photo file है बराबाद photo का नाम है वो photo का नाम है लेकिन हमने कहा तक के लिखा यहा तक के लिखा अब क्या लिखना है slash लिखना है न मतलब documents के बाद में और slash देना है अब क्या लिखना है आपको photo का नाम जो photo का नाम आने वाला है वो क्या लिखोगे photo का runtime नाम लेना है कैसे करोगे अभी तो इसके पहले तुमने print करके दिखाया न photo का नाम direct file name नाम की property ना अपनी पास photo का नाम ही चाहिए ना with extension इसके पहले क्या कर रहे ते अपन कल से नाम ही तो प्रिंट कर रहे तो मने पहली बाद तो ही तुम लोगों को नाम चाहिए अपने को save करने की क्योंकि मैं देखो मैंने आपने पहले banner.jpg लिखाता है नेकिन यह मने हाथ से लिखा हुआ है ना हर कोई बंदा जब फाइल अपने करेंगा उसका नाम banner.jpg तुड़ी रहेगा ABC 1234 X कुछ भी रह सकता है तो जो भी फाइल का नाम रहे वो मुझे वाप चाहिए ठीक हैं तुमको फाइल का नाम रखना पड़ एक कुछ ना कुछ फाइल वहां तक पूच गी नहीं है सई बात हैं लेकिन हम चाहते कि हमारी फाइल उस जगा सेव हुआ है तुमको सिर्फ पाथ नहीं देना ए तुमको सेव भी करना है तो सेव करने के लिए यह file किस नाम से save करना है यह उसको बताना पड़ता है, इसलिए file का नाम लिखना ज़रूर ही है, ठीक है? चुरू बताओ, फिर अभी file का नाम लिखना है तुमको, क्या लिखेंगे बाहरा को? बाराबर, फाइल का नाम चाहिए शरी, control name.property का नाम, control का नाम है fufoto.property का नाम है file name, बाराबर ना, तो मैं किदर लिखूड, double quotes के पहले की बाद में, क्योंकि अगर मैंने ऐसा लिखा, directly इसके अंदर अगर ऐसा लिखा, fufoto, अरे तो वह ऐसा का वैसा आया चाहिए ना, exactly, ये इधर लिखते चलेगा ने, किदर लिखना पड़ेगा, इसके बाद में, plus देखे लिख दो, क्या, fufoto.find name, done, खतम, simple, find it out, देखो, save as में, स्रिफ path लिखना था, लेकिन path complete चाहिए, इसलिए इतना वो, मगजिमारी करना पड़ेगा, हाँ, आप चाहिए, आपको लग रहा कि, yeah sir, ये तो धोड़ा जादा ही मुश्किल लग रहा है, कोई बात नहीं, आप इसको क्या करो, एक variable में डाल दो, औ ऐसा भी चलेगा, कोई problem नहीं, आप चाहिए उसको एक लाइन में भी कर सकते हैं, चाहिए तो दो थीन लाइन में भी कर सकते हो, आपके बात, अब मैं ऐसा ही रण देता हूँ, आगे बढ़ते, करके देखते, चल, एक time करते हैं, वहापे और अल्ड़ीड एक फाइल है, ज ठीक है, क्या करना पड़ेगा, सिलेक करते हैं, प्लिक किया, और कोई भी एक फाइल सिलेक कर लते हैं, फाइल मतलब तुम कुछ भी सिलेक कर सकते हो, मतलब फोटो, कोई आप वीडियो भी सिलेक कर सकते हो, आप कोई पीडियो फाइल भी सिलेक कर, कोई भी फाइल, लेकिन फिलाल अपन फूटो लेते हैं, उधारान के तो और पर आपको दिख राइए, या आपने लिखा हम अपने core python 4 नाम का फाइल आईए, python फाइल आईए, फ्लिक कर दिया, है न, core python 4.jpg, इसको मैं क्या करता हूँ, अप्लोड करता हूँ, अच्छा, एक चीज रहीगी है, अप् lbl.msg.text, message दे जेते हैं, क्या, file uploaded successfully, done, done, message दे जेते हैं, फिर शेक बार कोशिश करते हैं, run क्या refresh, okay, file upload करता हूँ, इस बार, यह मैंने core python वाला select क्या है, core python 4.jpg, और मैं upload बटन के क्लिक कर रहा हूँ, क्या बोले उसने, file uploaded successfully, check कर लेते हैं, हो सकते हैं मज़क कर रहा हूँ, ठेक है, check कर लेते, का जाना पड़ेगा, l drive के अंदर document time का फूल्डर बना है, वहाँ पर check करना पड़ेगा, यह आया आपके, कुछ दिख रहा है क्या, यह था क्या पहले, नहीं, यह तो blank कर दिया था पड़ेगा, आई की नहीं, फाइल, समझ में आई कैसे होता होगा, अभी यह चीज में आपको local system में करके दिखा, आपन उसके बाद में और बड़ा example लेंगे, server पर करके दिखाऊंगा, लेकिन यह playlist टेप है, अब कैसे file पोस्ता है कई पर, ठीक है, online student समझ में आई क्या आपको, बड़िया, draw करना है अभी, ठीक है, draw कर लो, जब भी बोलता है, draw कर लो तो फिर से draw के आपको, ठीक है, draw कर लो, for program लिखना है, लिखना है, लिखना है, write a program to select a file, write a program to select a file and save it and save it, it, in a drive, in a drive, in a drive, into the folder, मतलब drive के कोई folder में, ठीक है, अब मैं drive mention नहीं करता है यहापे, क्योंकि हो सकता है, आपकी system में L drive नहीं हो, ठीक है, आप कोई भी drive सेलेक कर लें, ठीक है, draw कर लो, और code लिखना है, code चुमने देखा हुआ है, कोशिश कोरो मन से लेखने का, नई याद आया, तो screen पे देख लेना, कोई problem नहीं हो, बस आराम से लेको, अब इसमें ऐसा है, कि अगर, यह example तो ऐसा हो रहा है, कि जिसमें L drive केंदर सभी के सभी store हो रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ऐसा ना हो, मैं चाहता हूँ कि जो image है, वो project के अंदर store नहीं चाहिए, क्योंकि project हम pen drive मिले लेते, और एक system से दूसरी system इजी लिडाल सकते, और pen drive लगा के और project सामने वाला बनना, कोई भी drive पे रखे, वो drive पे run time path मिल जाए, ऐसा करना है, यह अभी तुमने कहा किया path हाथ से दिया, तो यह चीज कैसा flexible नहीं है, जरूर नहीं कि हर किसी के पास D drive भी हो, E drive भी हो, कुछ कुछ laptop, नए नए अगर laptop होच उसमें एक ही drive रहता, C drive रहता से लिए, कब तो बांदा हो जाएंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो ऐसी टेकनिक चाहिए, जिससे कुछ भी हो जाए, फाइल प्रोजेक्ट अंदर इस्टोड हो, आप तुम चाहिए, प्रोजेक्ट C drive में रखो, D drive में रखो, अभी कैसा हो रहा है, तुमने पाथ दिया है, यह specific पाथ है, एकदम बराबर दिया गया पाथ है, लेकिन मैं चाहिए, यह रिलेटिव पाथ दूँगा, लेकिन फिर भी उसको और perfect किया जा सकता है, समझ में आ रहा है, आप बोलोगे, अभी तो अभी के condition में कैसा है, एकदम proper काम कर रहा है, यह तब तक, यह proper काम कर रहा है, जब तक यह project इस laptop में है, जिस दिमें आप बोलोगे कि sir, हमारे laptop में भी यह project डालनो, तब यह कामी नह करेंगा, क्योंकि तुम्हारे laptop में यह ज़रूरी ही गया, और फिर बोलेगे sir, अपन चेंज कर लेंगे, तुम चेंज क्या करोगे, इस एक जगे पर चेंज करोगे, तेकिन मुझे मताओ, live project में हाजारों पेजिस रहते हैं, उन सभी हाजारों पेजिस में, अगर तुम लो कि runtime path कैसे find out करते, server का, done, तो इसका ही path, इसका runtime, अभी यह जो है, इसका ही path find out करना, image हो गया, mp3 हो गया, notes हो गया, यह runtime folders अपने, इसके path निकल, लेकिन, मेरा project अभी c drive के अंदर है, इस ले आप बोलों के इकसर, c drive हो है, लेकिन जरूर नहीं ना, हमेशे c drive में रखेंगे तो जरूर नहीं है, कोई किदर भी रख सकता है, हाँ, तो यहाँ पे जो runtime drive होगा, उस drive का path निकाल के आना चीज़, यह करना है, ठीक है, एनिवे, ठीक है, आज के लिए इतना ही, अभी आपको homework, homework यह है, जान दो, आप सभी लोगों ने, drive बनाय हुआ है, एल drive में documents नाम का folder है, ठीक है, अब मैं imagine करता हूँ कि suppose, मुझे लगता कि L drive सबके पास होगा, लेकिन extract करता हूँ कि D drive सबके पास है, C और E D होती ही है, D drive सबके पास है, मैं extract करना हूँ कि D drive के अंदर documents नाम का folder है हो, और उसके अंदर, मुझे क्या करना है, यहाँ पे, दो file upload control चाहिए, एक है choose photo और एक है choose signature, बराबर, और जब मैं upload बटन के क्लिक करूँगा, तब यह दोनों ही मुझे अलग-अलग folder में चाहिए, ठीक है, मतलब, documents के भी अंदर, दो folders होने चाहिए, एक होना चाहिए, photo नाम का, जिसके अंदर, photo जाना चाहिए, और दूसरा folder होना चाहिए, signature नाम का, जिसके अंदर, signature जाना चाहिए, समझा, मतलब, मैं यहां से जब इसको upload करूँ, देखो, उधारन के तौर पर, आपको यह, देख रहा है, यहां से photo चूज होगा, और यहां से signature चूज होगा, और upload बटन के प्लिक होगा, तो photo जो है, वो photo वाले folder में चला चाहिए, और signature जो है, signature वाले folder में चले जाना चाहिए, clear, okay, online students, clear, बढ़िया, ठीक है, तो यह, अभी चूब बने example दिया, यह live example का आरेट है, यह आना ही चाहिए तुम लोगो, ठीक है, तो आज के लिए, इतना है,